जहिंद दोस्तों आज का सेशन सभी UPSC experience के लिए बहुत ही important और informative होने वाला है Recently आपने एक news पड़ी होगी cantonment से related उस news के बाद कहीं सारे students के मेरे पास comments आए, messages आए जो की पूछ रहे थे कि सर, IDES service का क्या future होने वाला है इस news के बाद वो news क्या थी? पहले एक बर वो देख लेते हैं इस तरह की news आप सभी newspaper में देख रहे होगे कि government to dissolve all 62 cantonments, several cantonments to be shrunk into small military stations government to move away from the concept of cantonments, center ends cantonment practice अब जब ये news किसी एक UPSC aspirant ने देखी तो अगर उसको थोड़ा सा भी knowledge है regarding cantonment तो उसको पता होगा कि इस news का relation है कहीं ना कहीं IDES यानि की Indian Defense State Service जो की आपके UPSC Civil Services exam के थूँ फिल की जाती है उसके साथ हम पहले ये समझ लेते हैं कि इसका relation इस service के साथ है कैसे? उसके बाद थोड़ा इसको technically समझेंगे news को और आपको reality मैं बताऊंगा reality असल में है क्या? देखो आप में से कहीं students को तो पहले cantonment और military station में ही फरक नहीं पता होगा आप में से बहुत लोग military station को भी cantonment बोल देते हो, कुछ लोग cantonment को military station बोल देते होंगे एक अगर cantonment है, मालो ये cantonment है, हर cantonment में एक civil area होता है, जिसको मैं C से denote कर देता हूँ उसको आप ये समझ सकते हो कि वहाँ civilian लोग रहते हैं, पुराने टाइम के वहाँ पर आपको buildings दिखेंगी, shops दिखेंगी, घर दिखेंगे तो वह एक civilian area है, within a cantonment, और उस cantonment के अंदर आप military को भी देखते हो तो जहाँ पर civilian area होगा, उसको हम बोलेंगे cantonment, और जहाँ पर ये जो civilian area है, वो नहीं होगा उसको बोलते हैं military station, आप जहाँ पर भी रहते हो, जिस भी शहर में रहते हो, आपके आसपास कहीं ना कहीं, आपको कोई cantonment या military station दिखेगा अब आपको पता जाना चाहिए, दोनों में difference, तो news basically क्या ही है, कि जो हिमाचल परदेश का योल cantonment है, उसमें से इस civil area को अलग करके, जो local municipality है, उसमें merge कर दिया गया है और इसको एक exclusive military station बना दिया गया है, एक small military station बना दिया गया है, और अगर आप इन news की headlines को पड़ोगे, तो आपको लगेगा कि शायद अब जो बाकी के cantonments हैं, उनमें भी ये होने वाला है अब IDS का service का यहाँ पर क्या link है, बेसिकली ये जो civilian area होता है, किसी भी cantonment के अंदर, उसमें जो लोग रह रह रहे हैं, उनका कोई भी welfare, उनसे related कोई भी आप समझ सकते हो, जैसे शेहर में municipal body, लोगों का ध्यान रखती है, with regard to land, street light, sewerage, कोई भी चीज़ आप इमेजिन कर सक अपने से related property tax, multiple functions होते हैं, cantonment के अंदर civilian area के लिए वो cantonment board देखता है, एक body होती है cantonment board, वो देखती है, तो उसके अंदर एक बहुत ही powerful और बहुत ही important post होती है, chief executive officer की, मतलग आप imagine नहीं कर सकते है किस level की facilities इस post पर दी जाती है, किस level की आपको authority feel होती है, तो वो जो officer होत है IDES officer, जिस level की facilities और authority आप इस post पर feel करते हो, वो IES IPS के अलावा, मैं आपको frankly बता रहा हूँ, IES IPS के अलावा civil services exam के थूँ जो बाकी की services recruit की जाती है, उसमें कभी भी feel नहीं करते हो, यही एक IDES officer की बड़ी एक charm वाली post है, जिसके बारे में बहुत लोगों को शाय नहीं भी पता है, इसलिए कुछ बच्चों की query आई है कि सर इस news के बाद क्या IDES की service पर इफेक्ट पर जाएगा future के IDES की service का, जो एक इतनी important post है, अगर वही खतम हो गई तो क्या future है IDES service का, आज के session में उसके regarding बात करते हैं, by the end of the session आपको बिलकुल clarity हो जेगी, पहले तो यह जो news आ अभी हम एक news का content यहां देख रहे हैं, overview ले रहे हैं, पहले तो इसमें बताया है कि YOL cantonment जो हिमाचर परदेश में था, वो पहला cantonment बन गया है, जिसका जो civilian area है, वो local municipality के साथ merge कर दिया गया है, इस से पहले 62 cantonments थे हमारी country में, अब 61 cantonment रह गए हैं, अब इस news में यह भ अथान में हैं, वहाँ पर भी इस तरह का आगे in future action लिया जा सकता है, अब आगे इस news में यह भी mention किया गया है, कि यह चीज practically possible नहीं है हरे cantonment के लिए, क्यों नहीं possible है, मालो यह एक cantonment की boundary है, अब अगर तो civilian area boundary के पास है, कहीं पे भी, उसके बाहर आपको पता है city होता है तो उस case में तो ठीक है, आप यह कहतोगे ठीक है, अभी तक अगर cantonment की boundary यहा तक थी, अब इस boundary को ऐसे कर दो और इसको city में merge कर दो, तो practically possible है, बट मालो अगर यह civilian area center में है, बीच में कहीं है, तो उस case के अंदर जब continuity ही नहीं होगी, और आज़ पास आप समझ सकते हो कि military establish establishments है, तो कैसे आप इस चीज को एक continuity के अंदर city के साथ merge करोगे, तो कुछ practical problems हैं इसके अंदर, आपके दिमार में यह भी question आ रहे होगे, कि suddenly जुरोत क्या पड़ी इसको merge करने के लिए, उस सब का अंसर भी अभी हम इसी session में discuss करने वाले हैं, तो अब जो questions आपके mind में सबस यह था कि हमारी military establishments होती है, cantonment के अंदर, वहाँ पर civilian population भी है, तो कही न कहीं उस वज़ा से एक security threat रहता है, क्योंकि military station के अंदर तो military फिर भी control कर सकती है, कि ठीक है, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, अगर कोई जा रहा है, तो अपना ID जमा करवा के जाए, बट cantonment, जिस इस तरह का control रखना मुश्किल होता है, तो इस वज़ा से कहीं न कहीं उनके लिए security threat भी बन जाता है, तो उनका point यह था, अगर हम civilian लोग जो cantonment के अंदर रहते हैं, उनकी बात करें, उनकी तरफ से भी ये demand थी, कि हमें जो एक state के welfare scheme के benefit होते हैं, वो नहीं मिलते हैं, क्यो उनको उतने benefit नहीं मिल पाते थे, क्योंकि center वाले कहते थे कि आप state के अंदर आते हो, तो इस वज़ा से, इस MBUT की वज़ा से, कहीं न कहीं वहां के civilian लोग सफर करते थे, उसके अलावा भी अगर हम देखें, अगर एक city की जो municipal body होती है, जो उसके rules and regulations होते हैं, लग-लग welfare schemes क को लेके, या आपने मालो अपनी renovation करनी है, घर के अंदर अपना घर बनाना है, कुछ भी करना है, तो वो इतने strict नहीं होते हैं, बट cantonment के अंदर, जो cantonment board इन चीजों को regulate करता है, वहां पर जो rules होते हैं, बहुत ही ज़्यादा strict होते हैं, वहां पर आकर आपको एक अब ही renovation करना है, तो उसके लिए भी आपको बड़ा ज्यादा challenging situation का सामना करना पड़ता है, क्योंकि वहां पर being a military area, बहुत जादा restrictions है, so एक तो यह करन था कि demand थी military की तरफ से, civilians की तरफ से, उसके बाद अगला question आपके दिमाग में यह आ सकता है, what would happen to the staff of cantonment board, आपको यह यह भी नहीं पता होगा कि जो cantonment board का staff है, वो usually उसी cantonment के अंदर ही रहता है, जैसे CEO है, वो तो एक transferable post है, all India level के basis पे, but जो उनका staff होता है, वो उसी cantonment में ही रहता है, मला उस station से बाहर उसकी usually posting नहीं होती है, तो ऐसे case में क्या होगा, अगर इसका merge कर रहे हैं, जिन-जि state government है, उसके अंदर merge कर दिया जाएगा, ऐसा proposal है, center की तरफ से, मलब दोनो state और central government के बीच में एक agreement होना चाहिए, चीज के लिए definitely, तो इस lines के उपर इसको आगे process किया जा रहा है, already हम discuss कर चुके हैं कि सारे के सारे cantonments में यह चीज करना impractical है, impossible लग रहा है आज की date में, ए यह proposal बहुत सालों से चल रहा है, यह आज का नहीं चल रहा है, पिछले कहीं सालों से exercise चल रही है, अभी आपने news में देखा है, so एक challenging process है, time लगता है, so कुछ cantonments में अगर यह चीज होगी भी, तो उनमें कुछ साल लग जाएंगे, और सभी cantonments में हम इसको होता हुआ नही देख रहे हैं, so पहली बात तो CEO की post maintained रहेगी, जिन-जिन cantonments में यह process नहीं होगा, अब अगला question एक और आजाता है कि future of idea service है क्या, अब यह जानने के लिए आपको idea service का एक overview पता होना चाहिए, वैसे मैंने इस service के उपर एक detailed session अल्रेड़ी बनाया था, उसका link भी मैंने description म मैं बता देता हूँ, अगर हम field postings की बात करें, जो initial आपके career में आपकी postings होती है, वो दो तरह की होती है, एक होती है chief executive officer की, जो की आप cantonment board के अंदर लगते हो, जैसा अभी हमने discuss किया, दूसरी होती है defense estates officer की, अब इस posting का relevance और important significance हम समझते हैं, हमारा usually ध्यान उन सी हो, जहां ताम जहां हो, ताम जहां आपको ज़्यादा दिखता है CEO के अंदर, बड़ा बंगला, बड़ी गाड़ी, अकर चाकर, जो ऐसी posting होती है, जहां पर ताम जहां तो comparatively कम होगा, बट उसका जो significance है, उसकी importance है बहुत जादा होगी, तो वो नहीं हम देखेंगे, क्य के अंदर जो लैंड है, उसका जो लगबग एरिया है, वो है 17.95 लाक एकर्स, और Ministry of Defence सबसे जादा लैंड होल्ड करती है, अपने अंदर, अगर हम सारी मिनिस्ट्री की बात करें, उसके बाद आप कह सकतो railway का number आता है, बट सबसे जादा जो लैंड होल्डिंग है, वो MOD की अंदर है, अब इसमें से, अगर हम cantonments की बात करें, कि कितनी जमीन cantonments, जो अभी हमने कहा योल केंट से, जब अभी योल केंट का civilian area merge नहीं किया था, तो 62 cantonments थे, तो उसमें जो total land within the boundary of cantonments है, वो है लगबग सिर्फ 1.6 lakh acres, इतने में से, और जो remaining 16.35 lakh acres है, वो है outside cantonment, की जो basic functioning रहती है, वो cantonment के अंदर अंदर रहती है, cantonment के बाहर, CEO की power नहीं होती, cantonment के अंदर अंदर होती है, और cantonment के अंदर भी it is mostly restricted to civilian area, जिसकी अभी हमने बात की थी, यहां मैं बोल रहा हूँ कि पूरे cantonment के अंदर इतनी जमीन है, और उसका भी एक छोटा part होता ह civilian area, तो आप समझ सकते हो कि जिस area की हम बात कर रहे हैं, वो total area के reference है, तो बहुत कम area है, और उसमें से भी सारा का सारा बाहर नहीं जाएगा, तो major जो आप chunk देख रहे हो, इतना बड़ा chunk कि यह जो cantonments के बाहर है, और जो remaining cantonment के अंदर भी जमीन है, जो civilian area के अलावा है, उस सारी की सारी management को कौन देखता है, defense states officer, अब आप समझ सकते हो कि कितनी important post है, defense state officer के काम क्या होते हैं, कोई भी defense purpose के लिए, अगर हमारी country के अंदर land acquire होगी, तो वो इस office के through ही होगी, कोई land का, defense land का survey होगा, तो यह office ही करेगा, उसके बाद जो भी bungalows, आप देखते हो, cantonment के अंदर, अब आपको लगेगा कि बंगलों में तो civilian लोग रहते हैं, तो वो तो civilian area होगा, नहीं ऐसा नहीं होता है, civilian area अगर आप usually देखोगे, तो बड़ा congested सा होता है, किसी भी cantonment के अंदर, पूरानी type के आपको छोटी-छोटी shops दिखेंगी, छोटे-छोटे घर दिखें कि कोई violation तो नहीं हो रहा है, जो भी lease उगरा sign होनी है, वो सारी की सारी DO के office से ही होती है, सारा का सारा जो land record है, defense land से related record, digitization उसकी इस office के अंदर ही होती है, कोई भी ministry of defense की जमीन पर encroachment होगा, तो जो जमीन DO के management में आएगी, तो उसके उपर public premises eviction act के तहत कारवाई करके उस enc encroachment को हटाना भी DO का ही काम है, उसके बाद कोई भी मानलो ministry of defense की जमीन पर एक नया project होना है, army, air force ने कोई नया project करना है, तो उस project की site पे मानलो trees है, तो उन trees की auctioning का जो सारा का सारा process है, वो भी DO के office से ही होगा, उसके बाद जितने भी land litigation है, ये बहुत बड़ा important part है DO के office का, जितने भी land से related, ministry of defense की land से related, जितने भी cases चल रहे हैं, चाहे district court में, high court के अंदर, supreme court के अंदर, वो सारे के सारे DO का office ही देखता है, तो आप समझ सकते हो कि DO का कितना important function है, कि जो हमारी ministry of defense की land है, उसको एक तरह से manage करके रखना, उसको secure करके रखना, बहुत अच्छे level का आपके अंदर maturity आती है, इतनी maturity आपके अंदर CEO की post में नहीं आएगी, जितनी की DO के post में आएगी, क्योंकि यहाँ पर आप feel करोगे कि काफी high level का जो काम है, वो मैं face करो, but yes, ताम जाम की जो शोश्यवाजी की कमी है, वो यहाँ पर दिखेगी in comparison to CEO की post, basic facilities and perks आपको definitely मिलते और इन services में रहते हुए आपका जो defense forces के officers हैं, उनके साथ भी बहुत अच्छा interaction होता है, आपको बहुत ज़्यादा respect, बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो, जो आप एक चाहते होते हो कि society में मुझे respect मिले, एक recognition मिले, वो मिलती है, so अगर ये news जो अभी हमने देखी है, अगर इसके according, मैं worst case scenario ले रहा हूँ, कि बहुत सालों के बाद, सारे के सारे cantonments मालो, इस तरह से merge भी कर दिया जाते है, उनका civilian area merge भी कर दिया जाता है, तो भी ये जो functioning है, ये कहीं नहीं जाने वाली है, तो IDES रहेगी, रहेगी, और वो मैं आपको worst case scenario बता रहा हूँ, सारे के सा requirements पहली बात तो होंगे नहीं, और कुछ जो होंगे उनमें भी अभी काफी time लग जाएगा, so friends I hope आज के session से आपको clarity हो गई है, आप में से बहुत लोग ऐसे भी हो, जो headline पढ़के conclusion निकाल लेते हो, content पढ़ते नहीं हो, अगर आप ध्यान से कुछ अच्छी news को पढ़ते है service preference order में form fill करते हो, इसको कहाँ पर place करना है, so दोस्तों जल मिलेंगे एक और नए और important session के साथ, till then keep grinding yourself and stay fit and healthy, जाहिंद!